नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Haryana Police का जो 31 अक्टूबर को हमसे मॉर्निंग शिफ्ट में क्वेश्चन पेपर पूछा गया था उसके बारे में, ठीक है। तो इसमें मैथ्स और रीजनिंग के जो क्वेश्चन थे उनका सभी का सॉल्यूशन मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था ये वाला, ठीक है। यहाँ पर चौंसठ की पावर बारह है, डिवाइड कर रखा है चार की पावर पंद्रह से, और बताना है कि चौंसठ की पावर यहाँ पर क्या आएगी, ठीक है। यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, जो बेस है ना उसको इक्वल कर लेते हैं सभी को। देखो सबसे छोटा बेस कौन सा है, चार, चार में इसको बना लो। अब चौंसठ जो होता है वो हमें पता है चार की पावर क्यूब, चार की पावर तीन होती है, यानी कि चार का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर। तो चार की पावर तीन हमने ले लिया। इसके अलावा यहाँ पर बारह है, बारह हमने ले लिया, डिवाइड किया, यहाँ पर चार की पावर पंद्रह है, इसको सेम रहने दो। जो चौंसठ है ना इसको फिर से चार में बना लो, चार की पावर कितनी तीन, और यहाँ पर एक्स मान लो, ठीक है। यहाँ पर कितनी बन जाएगी, चार की पावर छत्तीस डिवाइड बाई चार की पावर पंद्रह बराबर होगा किसके, चार की पावर थ्री एक्स, ऐसा ही है। अब देखो बेस सभी का सेम है और यहाँ पर क्या है, डिवाइड है, बेस सेम है और डिवाइड है, तो हम क्या कर देते हैं, पावर्स आपस में माइनस हो जाती हैं। तो हम इसको लिख सकते हैं छत्तीस माइनस पंद्रह किसके बराबर, तीन एक्स के बराबर। यहाँ से कितना बनेगा, यहाँ से बच गया इक्कीस, ये बराबर किसके बराबर, तीन एक्स के, तो तीन से काट दो सात पे, एक्स की वैल्यू आ गई सात, ठीक है। तो चौंसठ की पावर यहाँ पर कितनी होगी, सात। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, चौवालीस बच्चों की एक कक्षा में अमन ग्यारहवें स्थान पर है, अंतिम से इसकी रैंक क्या होगी, ठीक है। एक रो है, मान लेते हैं ये वाली, इसमें टोटल जो बच्चे हैं वो कितने हैं, चौवालीस। अब जो अमन है उसकी रैंक दे रखी है, आगे से कितनी है, ग्यारहवीं। मान लेते हैं इस साइड से अमन की रैंक है वो ग्यारहवीं है, यहाँ पर है। अब पूछा गया है कि पीछे से उसकी रैंक क्या होगी, तो बिल्कुल सिंपल सा है, चौवालीस माइनस ग्यारह कितना बचा, तैंतीस। तैंतीस तो वो बच्चे हैं जो अमन के पीछे हैं इस साइड, ठीक है, लेकिन पीछे से अमन की रैंक बतानी है तो उसमें अमन को भी तो इंक्लूड करना पड़ेगा। तो तैंतीस में एक ऐड कर देंगे, कितना आ गया, चौंतीस, यानी कि पीछे से जो अमन है उसकी रैंक कौन सी आएगी, चौंतीसवीं। ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखो, बारह हजार दो सौ छिहत्तर, इसको डिवाइड किया गया है वन पॉइंट पाँच पाँच से, और किसके इक्वल दे रखा है, सात नौ दो जीरो, इसके इक्वल दे रखा है। हमसे पूछा है एक सौ बाईस दशमलव सात छः को जब हम पंद्रह दशमलव पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा। यहाँ पर सिर्फ जो पॉइंट है ना उसका खेल है, पॉइंट को समझो ध्यान से। यहाँ पर पॉइंट नीचे की तरफ है और दो के बाद है, अगर इस पॉइंट को हम हटाएं तो यहाँ पर दो जीरो लगाएंगे, बिल्कुल सही बात है। इसकी जो वैल्यू दे रखी है ना, ये दे रखी है ये वाली। अब इसमें देखो, इस वाले में अगर ऊपर है दो के बाद और नीचे है एक के बाद, तो अगर पॉइंट हम हटाएं तो यहाँ पर एक के बाद लगेगा पॉइंट यहाँ पर, और ये वाला पॉइंट भी हटाना हो तो यहाँ पर जीरो लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर कितना का डिफरेंस आया है देखो, दो तो एक्स्ट्रा यहाँ पर जीरो है और एक यहाँ पर, ठीक है, तो टोटल तीन का डिफरेंस है। तो तीन के बाद यहाँ पर पॉइंट लगा दो, एक दो तीन, तो कितना आ गया सेवन पॉइंट नौ टू, सात दशमलव नौ दो इसका आंसर आएगा। ऑप्शन बी क्या आएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मेंटल को किससे कोड किया गया है? इससे, और हमसे पूछा गया है कि टेस्ट के लिए कोड क्या होगा। ठीक है, मेंटल। अब देखो एम, एम है, यहां पर है एल एन, कैसे बना है? एम से पहले वाला और बाद वाला, एम से पहले आता है एल और एम से बाद, बाद में आता है एन। ये एम की जगह इसने ये ये लिखा है, ई की जगह क्या लिखा है इसने? डी और एफ। ई से पहले वाला कौन सा लेटर आता है? डी, और ई के बाद कौन सा आता है? एफ। ठीक है, यानी कि ई को हटा दिया, डी एफ आ गया। इस तरीके से यहाँ पर बनाया गया है। तो टेस्ट के लिए हम क्या बनाएंगे? टी से पहले कौन सा आता है? एस आता है, और टी के बाद आता है यू, लिख दिया। ई से पहले कौन सा आता है? डी आता है, और ई के बाद आता है एफ, लिख दिया। एस से पहले, एस से पहले आता है आर, और एस से बाद आता है टी। ठीक है, टी से पहले एस और टी से बाद में यू, ये हमारा आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन है ये? देखो S U D F R T U S U, ये वाला ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर हमें एच सी एफ बताना है किस किस के बीच में, एक तो ये दे रखा है और एक ये दे रखा है। ठीक है, लिख लो। यहाँ पर दिया गया है x square minus a x minus a plus one. ठीक है, एक इक्वेशन तो ये है, दूसरी क्या है? A x square minus x minus a plus one, ये दे रखा है। ठीक है, इसको सोल्व करो। इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे, x square minus a x minus a minus one लिख सकते हैं, क्योंकि ब्रैकेट ओपन करेंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे। सेम ऐसे लिख लिया इसको, a x square minus x minus a minus one लिख लिया। अब देखो एक्स स्क्वायर माइनस वन, इसको एक साथ लिख दो, एक्स स्क्वायर माइनस वन लिख सकते हैं, और इन दोनों में कॉमन क्या है? माइनस ए हम कॉमन ले लेते हैं, तो अंदर क्या बचेगा? एक्स प्लस वन बच जाएगा। इस वाले में आ जाओ, इन दोनों में देखो, इन दोनों में इसमें हम कॉमन क्या ले सकते हैं? हमने कॉमन ले लिया ए, तो अंदर क्या बचेगा? एक्स स्क्वायर माइनस वन बचा। यहां से हम माइनस का कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस जब कॉमन लिया तो कितना बचेगा? एक्स प्लस वन बचेगा या नहीं बचेगा बताओ। ठीक है, एक फॉर्मूला हम पढ़ते हैं, a square minus b square किसके बराबर होता है? A minus b into a plus b होता है। तो वही हम यहाँ पर लगा लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा? इसको अगर ओपन करें तो x minus one into x plus one बन गया, माइनस का ए एक्स प्लस वन लिख दिया। यहाँ पर देखो इसको भी ओपन कर लो, a x minus one x plus one minus का एक्स प्लस वन। अब इन सभी में कॉमन पार्ट क्या है? देखो x plus one यहाँ पर भी है, x प्लस वन यहाँ पर भी है, तो x प्लस वन हम कॉमन ले सकते हैं, ले लिया। इस साइड से हम कॉमन क्या ले सकते हैं, इस साइड से हम x प्लस वन इस साइड भी है, x प्लस वन इस साइड भी है, तो इस साइड से भी हम x प्लस वन कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, सिर्फ यही दो यहाँ पर कॉमन आएंगे और कुछ कॉमन नहीं आएगा। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, x plus one, option B इसका क्या होगा, राइट आंसर। ठीक है, अगला देखो, लड़कों की एक पंक्ति में कपिल दाएं से आठवां और निकुंज बाएं से बारहवां है। जब निकुंज और कपिल अपना स्थान बदलते हैं तो निकुंज बाएं से इक्कीसवां हो जाता है। निम्नलिखित में से कपिल का दाएं स्थान दाएं से कौन सा होगा? ठीक है, एक रो है ये वाली, एक लाइन है। ठीक है, इसमें क्या दिया गया है, जो कपिल है वो दाएं साइड से आठवां है। अब दायां और बायां तो आप लोगों को पता होगा, ये होता है लेफ्ट और ये होता है राइट, ऐसा ही है। राइट साइड से यानी कि कपिल दाएं साइड से कौन से नंबर पे है, आठवें पे, ये आठवां आ गया। कौन है ये, कपिल। आगे दिया है निकुंज बाएं से बारहवां है और निकुंज है ना वो लेफ्ट साइड से यहाँ से है बारहवें नंबर पे, ये हमने निकुंज बना दिया, बना दिया। आगे क्या बोला है, जब निकुंज और कपिल अपना स्थान बदलते हैं तो निकुंज बाएं से इक्कीसवां हो जाता है। अब निकुंज की जगह तो कौन आ गया, कपिल की जगह तो निकुंज आ गया और निकुंज की जगह कपिल आ गया। और अगली जो हमारे पास पोजीशन है वो किसकी है, निकुंज की। तो निकुंज है जो बाएं स्थान से कौन से नंबर पे हो जाता है, इक्कीसवें नंबर पे। अब निकुंज यहाँ पर आ गया ना, तो ये इस साइड से इक्कीसवें नंबर पे आ गया और इस साइड से पहले से ही दे रखा था, कौन से नंबर पे था, आठवें पे। तो 21 प्लस आठ कितना हो गया, उनतीस। लेकिन जो निकुंज है अब वो दो बार काउंट हो गया है। ठीक है, तो एक माइनस कर दो, कितना आ गया, 28। कहने का मतलब है जो ये रो है ना टोटल, इसमें कितने बच्चे हैं, कितने लड़के हैं, 28। हमसे पूछा गया है कि कपिल का दाएं स्थान से, दाएं से स्थान कौन सा होगा, दाएं स्थान। तो कपिल यहां पर आ गया, आ गया ना, कपिल की नई पोजीशन आ गई यहां पर। अब इसको दाएं स्थान से बताना है हमें, इस साइड से। बाएं स्थान से तो हमें पता है कि कौन से नंबर पे है ये, बारहवें पे। तो दाएं से कौन से पे होगा, अट्ठाईस माइनस बारह कर दो, कितना आ गया, छः तीन छत्तीस। ठीक है, सॉरी ऐड कर दिया, दो माइनस एक सोलह आएगा, सोलह। सोलह तो वो बच्चे हैं जो इसके पीछे होंगे, तो एक ऐड करेंगे क्योंकि यहाँ पर कपिल को भी तो इंक्लूड करना पड़ेगा, तो कितना आ गया, सत्रह। यानी कि उसका राइट साइड से जो पोजीशन आएगा वो कौन सी आएगी, सत्रहवें स्थान पे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला देखो, एक पाँच सत्रह तिरपन एक सौ इकसठ, और यहां पर बताना है क्या आएगा। ठीक है, सबसे पहले इनका डिफरेंस देखो, यहाँ पर कितना है चार का, यहाँ पर कितना है बारह का, यहाँ पर कितना है तेरह से सात गया छः और चार से एक गया तीन, छत्तीस का। यहाँ पर ग्यारह से तीन गया आठ, पंद्रह से पाँच गया दस, एक सौ आठ का। ठीक है, अब यहाँ पर हमें पैटर्न समझना है कि क्या पैटर्न है।
चार को मल्टीप्लाई किया तीन से कितना आया? बारह। बारह को मल्टीप्लाई किया तीन से कितना आया? छत्तीस। छत्तीस को मल्टीप्लाई किया तीन से कितना आ गया? एक सौ आठ। तो एक सौ आठ को भी तो करना पड़ेगा किससे? तीन से मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा? तीन सौ चौबीस। अब जो तीन सौ चौबीस है वो एक सौ इकसठ में जोड़ दो, कितना आ गया? पाँच, छः और दो आठ, तीन और एक चार, चार सौ पचासी, यानी कि ऑप्शन सी क्या होगा? Right answer. ओके, अगला देखो, सब ब्रेक्स में कितने अक्षरों की स्थिति उन्हें वर्णाक्रम में व्यवस्थित करने पर अपरिवर्तित रहेगी? क्या दे रखा है? Breaks, B R A K E S, ठीक है, ये तो हमें वर्ड दे रखा है। अब इनके जो लेटर्स है ना, इनको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। लिख दो, सबसे पहले कौन सा आता है? ए आता है, उसके बाद बी, उसके बाद क्या आएगा? ई आएगा, उसके बाद आएगा के, ठीक है, उसके बाद क्या आएगा? आर, और उसके बाद आएगा एस। अब ऐसे कौन से लेटर हैं जो बिल्कुल चेंज नहीं हुए हैं? देखो, के पहले भी इसी स्थान पे था, के अब भी इसी स्थान पे है, एक तो ये हो गया और दूसरा है एस, ठीक है, ये इन दोनों ने अपनी पोजीशन चेंज नहीं की है। तो आंसर कौन सा आएगा? ऑप्शन ए, यानी कि दो ऐसे हैं लेटर जिन्होंने अपनी पोजीशन चेंज नहीं की है। अगला क्वेश्चन, पांच क्रमिक संख्याओं का औसत एन है, यदि अगली दो संख्याओं को जोड़ दिया जाए तो सात संख्याओं का औसत क्या रहेगा? ठीक है, इन क्वेश्चंस को आप डायरेक्ट कोई भी एक एग्जाम्पल लेकर कर सकते हो। ठीक है, मान लेते हैं हम पांच क्रमिक संख्याएं कौन कौन सी है? One two three four five, हमने मान ली पांच क्रमिक संख्याएं हैं। इनका औसत कितना होगा? औसत हम निकाल सकते हैं। सभी सबसे पहले ऐड करो, दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह है। टोटल संख्या कितनी है? पाँच, डिवाइड कर दिया, कितने पे जाएगा? तीन पे। तो इनका जो औसत आया है वो कितना है? तीन। आगे बोला गया है कि इनमें दो संख्याएं और जोड़ दी गई हैं, अगली दो संख्याएं, तो पाँच से अगली कौन सी आती है? छः, और छः से अगली कौन सी आती है? सात। इन दोनों को और जोड़ दो, पंद्रह तो यहाँ तक हो गया था, पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस और सात अट्ठाईस, टोटल हो गई अट्ठाईस। अब संख्याएं कितनी है? सात, सात से डिवाइड करो, कितना आ गया? चार। पहले जो औसत था वो कितना था? तीन। अब जो नया औसत आया है वो कितना है? चार, यानी कि यहाँ पर कितना कितने की वृद्धि हुई है? एक की, ठीक है, एक बढ़ा है, यानी कि ऑप्शन डी क्या होगा? Right answer. अगला देखो, ए बी से तीन गुना अच्छा काम करने वाला है, ठीक है, एक ए है दूसरा है बी। अगर ए किसी कार्य को एक दिन में करता है तो बी कितने दिन में करता है? तीन दिन में, यही तो मतलब हुआ, ठीक है। आगे बोला है ए को पूरा करने में, ए को काम पूरा करने में बी से साठ दिन कम समय लगता है। अब देखो, ए करता है कितने दिन में? एक दिन में, बी करता है तीन दिन में, यानी कि ए की जो एफिशिएंसी है वो कितनी है? तीन है, और बी की एफिशिएंसी कितनी है? एक है, ठीक है। डिफरेंस कितना है? दो का, एफिशिएंसी में डिफरेंस है दो का, तो दो के इक्वल दे रखा है साठ, एक की वैल्यू आ गई तीस। तो बी कितने दिन में करेगा? तो बी करेगा उस काम को नब्बे दिन में, ठीक है। टोटल वर्क कितना है? नब्बे, और बी कितने दिन में करेगा? नब्बे दिन में, ठीक है। अब अब हमसे पूछा गया है कि ए और बी दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। टोटल वर्क है हमारे पास नब्बे, ए की एफिशिएंसी कितनी थी? तीन। बी की एफिशिएंसी कितनी है? एक। तीन और एक चार, डिवाइड कर दो, कितने बच जाएगा? चार दूनी आठ, एक बच गया, चार दूनी आठ, चार पंजा बीस, यानी कि पॉइंट फाइव को हम क्या लिख सकते हैं? वन बाई टू, बाईस सही एक बटे दो तीन। ऑप्शन डी इसका क्या होगा? राइट आंसर। ठीक है, अगला देखो, क्रोध, रोष, नमी। क्रोध का क्या है? सिनोनिम्स क्या है? रोष है। तो नमी का सिनोनिम्स इसमें से क्या होगा? दुखी भी नहीं हो सकता, जलना भी नहीं हो सकता, शुष्क भी नहीं हो सकता, तो क्या आएगा? बौछार, ऑप्शन डी आएगा। शुष्क का मतलब क्या होता है? यानी कि सूखा हुआ, बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, वेस्की से भरे एक जार में 40% अल्कोहल है। इस वेस्की के एक हिस्से को दूसरे में से बदल दिया जाता है जिसमें 19% अल्कोहल था और अब अल्कोहल का प्रतिशत 26 पाया गया है। बदले गए वेस्की की मात्रा क्या है? इसको हम डायरेक्ट एलिगेशन से कर लेंगे। पहले था 40%, बाद में कितना था 19, और उन दोनों से बाद में कितना मिला है 26। ऐसे बना लेंगे, घटा दो, 40 से जब 26 जाएगा कितना 14, और 26 से 19 जाएगा तो कितना 7, तो कितना आ गया वन अनुपात दो, एक अनुपात दो आ गया। ठीक है, तो पूछा गया है विस्की की मात्रा क्या है। विस्की की मात्रा है, ये वाली तो विस्की थी, विस्की थी, विस्की की मात्रा है एक, कितने में से? टोटल में से तीन, तीन में से, तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, सभी पेन पेंसिल है, कथन क्या दिया गया है? सभी जो पेन है ना वो क्या है? पेंसिल है, तो ये हमने बना दिया पेंसिल। आगे बोला है सभी पुस्तकें पेन है, सभी जो पुस्तकें हैं ना, पुस्तकें इसके अंदर ले लो, पेन के अंदर, ये हो गई पुस्तकें। ठीक है, निष्कर्ष देखो, पहला निष्कर्ष है कुछ पुस्तकें पेन है, कुछ पुस्तकें पेन है, बिल्कुल सही है, है ना, क्योंकि अगर सभी पुस्तकें पेन है तो कुछ पुस्तकें तो अपने आप सही हो गया, कुछ पुस्तकें पेन है। अगला देखो, कुछ पेंसिल पुस्तकें हैं, कुछ पेंसिल पुस्तकें हैं, ये भी सही है, दोनों यहाँ पर सही है, यानी कि आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा ऑप्शन सी, दोनों निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करते हैं, ये इसका आंसर आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, 40 विद्यार्थियों की कक्षा में 12 ने अंग्रेजी और जर्मन दोनों के लिए नामांकित किया। ठीक है, आगे दिया है 22 ने जर्मन के लिए नामांकन किया। यदि कक्षा के विद्यार्थियों का नामांकन दो में से कम से कम एक विषय के लिए हुआ है तो कितने विद्यार्थियों ने केवल अंग्रेजी के लिए नामांकन किया, जर्मन के लिए नहीं? ठीक है, निकालते हैं। देखो टोटल यहाँ पर जो विद्यार्थी हैं वो है 40। अब इसको वेन डायग्राम से हम बना लेते हैं।
ठीक है, ये जो सर्कल है इसको हम मान लेते हैं अंग्रेजी वाला, इंग्लिश वाला, और ये वाला है जर्मन का। ठीक है, जी मान लो जर्मन के लिए। ठीक है, 22 वो विद्यार्थी हैं जिन्होंने जर्मन के लिए नामांकन किया है। तो जर्मन वाला कौन सा है? ये वाला सर्कल। ठीक है, टोटल पूरा, तो 22 आ गया ये। आगे बोला है 12 ने अंग्रेजी और जर्मन के लिए, तो जो कॉमन पार्ट है ना ये हमारे पास दे रखा है 12। 12 कौन है? जो जर्मन में करते हैं और इंग्लिश में भी करते हैं। हमें निकालना कौन सा है? हमें निकालना है केवल इंग्लिश वाला, यानी कि जो बीच वाला पार्ट है ना ये वाला। ठीक है, ये वाला पार्ट हमें निकालना है। अब मैंने जो करवा रखा है आप लोगों को कि इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास, क्या होता है? ए यूनियन बी हमारे पास होता है N A plus N B plus N A intersection B, ये होता है। ठीक है, अब देखो 22 तो वो है जो जर्मन, जर्मन के लिए है। अगर 22 से 12 घटा देते हैं तो 10 आ जाते हैं कौन से? केवल जर्मन के लिए। जो 10 है ना, 10 विद्यार्थी वो हैं जो केवल जर्मन पढ़ते हैं। ठीक है, केवल जर्मन। तो एन ए की किस लिए है? केवल जर्मन के लिए। यहाँ तो है 10। केवल इंग्लिश तो हमें निकालना है, तो केवल इंग्लिश के लिए एन बी ही रहने दो। और एन ए इंटरसेक्शन बी दोनों में कॉमन कितना दे रखा है? 12। 12 यहाँ पर पुट कर दो। और सभी किसके इक्वल हैं? सभी इक्वल है 40 के। ये हमारे पास आ गया। देखो 22, 12 और 10 22, 22 इधर लाकर घटा दो, कितना बना? 8, 3 से 1 गया, 3 से 2 गया 1, 18। ठीक है, तो एन बी की वैल्यू यहाँ पर आ गई 18, यानी कि 18 स्टूडेंट वो हैं जो केवल इंग्लिश पढ़ते हैं और उन्होंने जर्मन के लिए नामांकन नहीं किया है। तो आंसर कौन सा आएगा? आंसर आएगा हमारा ऑप्शन ए, ये वाला। ठीक है, अगला देखो, दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब हमें यहाँ पर चुनना है। तो दर्पण प्रतिबिंब कौन सा आएगा? तो दर्पण प्रतिबिंब आ जाएगा, देखो बिल्कुल सिंपल सा है, तो ये आएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका क्या है? राइट आंसर है। ठीक है, सही है बिल्कुल। और इसमें सही है बिल्कुल, ऑप्शन सी ही आएगा। ठीक है, देख लेना एक बार। अगला देखो, मैं 10 मीटर पूर्व में गया और फिर उत्तर में मुड़ा। मान लेते हैं यहाँ से उसने चलना शुरू किया, किस साइड गया? पूर्व की साइड में। कितना चला? 10। उसके बाद वो उत्तर की साइड मुड़ा और 15 चला, 15 मीटर, तो वो चल दिया 15 मीटर। फिर वो पश्चिम की ओर मुड़ा और 12 मीटर चला, तो 12 मीटर यहाँ पर आ गया।
ठीक है, फिर वो दक्षिण की ओर मुड़ा और 15 मीटर चला, तो 15 मीटर चलने के बाद यहाँ पर आ गया। ठीक है, मैं मेरे घर से कितनी दूर था, उसका घर है यहाँ पर और अब वो है यहाँ पर, तो ये डिस्टेंस कितनी है, देखो 12 तो टोटल है, 10 यहाँ तक थी, तो ये आ गई 2, तो आंसर कितना आ जाएगा ऑप्शन डी 2 मीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, एक कॉलेज में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात सात अनुपात आठ है। ठीक है, लड़के और लड़कियां कितनी है, सात अनुपात आठ, ये लड़के हैं और ये हैं लड़कियां। ठीक है, आगे बोला गया है लड़कों और लड़कियों की संख्या में क्रमशः 20% और 10% की वृद्धि हुई है। इसको 7 और 8 की बजाय आप लोग ऐसा मान लो 700 और 800, कोई दिक्कत होगी नहीं होगी, क्योंकि 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, हम मान सकते हैं एवरेज में। हमने 0 क्यों लगा दी है, 700 800 हम क्यों मान रहे हैं, ताकि जब हम इसमें वृद्धि करें तो यहाँ पर पॉइंट्स में ये ना आए। ठीक है, अब इसमें 20% की वृद्धि हुई है किसमें, लड़कों में, तो 700 में जब 20% की वृद्धि होगी तो क्या करना पड़ेगा, 700 गुना एक सौ बीस बटे सौ, तो 0 से 0 तो कैंसिल हो जाएंगे। देखो 700 गुना एक सौ बीस बटे सौ, जीरो से जीरो नीचे कैंसिल, बारह सती चौरासी, ये आ गया 840। ऐसे ही 800 का निकाल लेंगे, 800 इंटू इसमें कितना हुआ है 10% की वृद्धि, यानी कि एक सौ दस बटे सौ, जीरो से जीरो ग्यारह आठ अट्ठासी, ये आ गया। तो उनका नया अनुपात क्या होगा, जीरो से जीरो कैंसिल, चार से काट दो, चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, कितना आ गया इक्कीस रेशियो बाईस। ऑप्शन ए क्या होगा इसका राइट आंसर। ओके, आगे चलो, अगला क्वेश्चन है, if I am young is written as two four seven and Sheetal is young as six one four and I like Sheetal as five seven six, then I is written as. I के लिए यहाँ पर कोड क्या होगा, आई के लिए देखना है। देखो आई किसकी कहाँ कहाँ है, आई सिर्फ एक जगह है यहाँ पर, इसके अलावा कहीं पे है, एक है यहाँ पर, दो जगह है। तो जो आई का कोड होगा वो भी दोनों जगह कॉमन होगा, होगा ना। इसमें देखो 247 है, इसमें क्या है 576, इन दोनों में कॉमन क्या है 7, 7 कॉमन है ना, 7 यहाँ पर भी है, 7 यहाँ पर भी है, क्या कुछ और कॉमन है, नहीं है। तो आई दोनों जगह कॉमन है तो उसका कोड भी दोनों जगह कॉमन होगा। तो आई का क्या बन गया 7, ऑप्शन सी इसका क्या होगा राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 5 लड़के एक व्यक्ति पंक्ति में बैठे हैं, ए बी के दाएं बैठा है, ठीक है, ए के जो ए है वो बी के दाएं बैठा है, तो हमने ये बना दिया। मान लेते हैं हम सभी जो देख रहे हैं वो नॉर्थ की तरफ है, उत्तर की तरफ देख रहे हैं, तो बी के राइट साइड में कौन होगा, ए। आगे बोला है ए बी के दाएं है, ई बी के बाएं है, ई है वो बी के बाएं है, तो ई आ जाएगा इस साइड में, परंतु सी के दाएं है, ई है वो बी के तो बाएं हैं लेकिन सी के दाएं हैं, तो सी किस साइड आ जाएगा, इस साइड आ जाएगा। आगे बोला है यदि ए डी के बाएं हैं, ए है वो डी के बाएं, तो डी आ जाएगा इस साइड, तो मध्य में कौन बैठा है, मध्य में कौन बैठा है, बी बैठा है। ऑप्शन सी इसका क्या होगा राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, छह व्यक्ति A B C D E and F, ठीक है ये है। आगे बोला है सी एफ की बहन है, सी है वो बहन है किसकी, एफ की, ठीक है। आगे देखो, बी ई के पति का भाई है, बी है ना वो ई के पति का भाई है। चलिए आगे, डी ए का पिता है और एफ का दादा है। एफ का दादा कौन होगा, यानी कि एफ का फादर होगा और उसका भी पिता कौन है, डी ए का तो पिता है और एफ का दादा है, तो डी यहां पर आ गया और ए यहां पर आ गया। डी है वो ए का तो पिता हो गया और एफ का दादा हो गया, ठीक है। आगे देखो, समूह में दो पिता, तीन भाई और एक माता है। समूह में दो तो पिता हैं, एक पिता तो ये हो गया, दूसरा पिता ये हो गया, और तीन भाई हैं, तीन भाई है ना, तो तीन भाई कौन होंगे, एक तो कौन कौन हो सकते हैं, तीन भाई कहीं पर भी हो सकते हैं, और एक माता है। चलिए मान लेते हैं, यहां पर बोला गया था देखो बी ई के पति का भाई है, बी है वो ई का जो पति हो, तो ई होगी फीमेल, उसका पति होगा ये वाला, उसका क्या है ये भाई बी, ठीक है, बी है वो ई के पति का भाई है, तो यहां पर ये वाला बन सकता है, ठीक है, ई आ जाएगी यहां पर, उसका भाई होगा ये वाला, और बी आ गया कौन, ये, ठीक है, ई का भाई, ई का पति कौन है ये वाला, इसका भाई कौन हुआ बी, ऐसे बना है ये। तो कितने हो गए हमारे पास, तीन दो पाँच और एक छः, टोटल कितने हो गए छः। हमसे पूछा गया है एफ ई से किस प्रकार संबंधित है, एफ है वो ई से किस प्रकार संबंधित है, तो इसमें से कोई भी यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है ये आप लोगों को बोनस मिलेगा इसका, क्योंकि एफ का जो जेंडर है वो हमें नहीं पता, नहीं पता एफ है वो ई से किस प्रकार से संबंधित है, हम यहाँ पर नहीं बता पाएंगे क्योंकि एफ का यहाँ पर कोई भी जेंडर हमें नहीं दे रखा है, ठीक है। तो ये आप लोगों को बोनस मिलेगा हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट आप लोगों को इसका बोनस मिलेगा, ठीक है। आगे देखो, पंद्रह सी थ्री प्लस पंद्रह सी थर्टीन, इसका मान क्या आएगा, इसका मान क्या आएगा, तो इसका मान आएगा सिक्सटीन सी थ्री, ये वाला ऑप्शन सी, ठीक है, कितना आएगा सिक्सटीन सी थ्री। अगला देखो, अब लुप्त संख्या यहां पर बतानी है, नौ उन्नीस छत्तीस पिचहत्तर एक सौ छियालीस यहां पर बताना है। अब देखो नौ का दुगना, नौ को जब दो से गुना करेंगे तो कितना बना अठारह, अठारह में कितना ऐड किया है एक, उन्नीस। अगली बार उन्नीस को दो से मल्टीप्लाई किया है, उन्नीस को जब दो से मल्टीप्लाई करेंगे कितना बना है अड़तीस, और उसमें से दो माइनस किया गया है, ठीक है। पहली बार एक ऐड किया, अगली बार दो माइनस किया। अगली बार देखो छत्तीस को जब दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा बहत्तर, और उसमें अब की बार तीन ऐड किया गया है, यानी कि पहली बार ऐड किया, दूसरी बार दो माइनस किया, तीसरी बार तीन ऐड किया, तो अगली बार चार माइनस करेगा। देखते हैं पिचहत्तर को जब दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, डेढ़ सौ, और अब की बार चार माइनस कर दिया गया है, तो अगली बार दो से मल्टीप्लाई करने के बाद पाँच ऐड करना पड़ेगा, तो इसमें कर देते हैं एक सौ छियालीस की मल्टीप्लाई दो से और उसमें पाँच ऐड, देखो छः दूनी बारह, चौदह दूनी अट्ठाईस और एक उनतीस, दो सौ बानवे प्लस पाँच कितना आ जाएगा, दो सौ सतानवे। ठीक है, कितना आ जाएगा, दो सौ सतानवे। ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, अगला देखो, अगर आप आज एक रुपये बचाते हैं, ठीक है, तो कल दो रुपये, अगले दिन चार रुपये और इसी तरह दो सप्तों बाद आप कुल बचत क्या होगी। मान लेते हैं आज आपने बचाया एक, तो कल कितना बचाया है, दो, अगले दिन चार, तो अगले दिन कितना, यानी कि डबल होता जा रहा है। देखो पहले दिन एक, उससे दो, उससे चार, तो अगले दिन आठ, सोलह, इस तरीके से चलता जाएगा। तो ये जो सीरीज बनी है ये किस में बनी है, जीपी में बनी है। ठीक है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेस। ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, A R N minus one, sum निकालने का। ठीक है, तो ए यहाँ पर कितना है, वन है, तो ए की जगह तो वन रख दो। आर कितना है, आर देखो आर है यहाँ पर, आर है two, two divide by one करेंगे तो टू, फोर डिवाइड बाई टू करेंगे तो फिर से टू, एट डिवाइड बाई फोर करेंगे टू, आर यहाँ पर कितना है टू, ठीक है, तो टू की आ गई। और एन कितना होगा, हमें निकालना है दो सप्ताह तक, तो दो सप्ताह में दिन कितने होंगे, चौदह, चौदह माइनस एक, क्योंकि एन माइनस वन किया गया है ना, चौदह माइनस एक कितना आ गया, तेरह, तो दो की पावर तेरह कितना आ जाएगा, देखो दो, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो कितने हो गए, दो दो चार और एक पाँच और एक छः, छः हमने ले लिए। इसमें देखो दो दो चार, चार दूनी आठ, सोलह, बत्तीस, चौंसठ, चौंसठ तो ये हो गए, और दो की पावर छः तक हम ले चुके हैं, दो की पावर सात तक हम और लेना है, यानी कि चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस से और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आना चाहिए, आठ चौक बत्तीस, लास्ट में दो आना चाहिए, दो है किसी में नहीं है, तो आंसर क्या आएगा, ऑप्शन डी आएगा इसका। ठीक है, इसकी जो मल्टीप्लाई करोगे ना वो आपकी कुल बचत यहाँ पर होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित सूचना को पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर बोला गया है L M N O P Q R और एस केंद्र की ओर मुख करके वृत्त में बैठे हैं। टोटल कितने हैं, आठ है, तो हमने यहाँ पर ये वाला बना लिया। ठीक है, टोटल हो गए आठ, और सभी ने जो फेस कर रखा है वो किस साइड कर रखा है, सेंटर की तरफ कर रखा है। ये हमने सेंटर की तरफ उनका फेस कर दिया। आगे बोला है एन जो पी के बाएं तीसरा बैठता है, मान लेते हैं पी है यहाँ पर, पी के बाएं तीसरा, एक दो तीसरा, यहाँ पर आ गया एन आ गया। बोला गया है आर और एम का पड़ोसी नहीं है, कौन, एन, यानी कि आर और एम यहाँ तो आ नहीं सकते, आर और एम यहाँ पर भी नहीं आ सकते। ठीक है, आगे देखो एस ओ और आर का पड़ोसी है और एम के दाएं तीसरा बैठा है। अभी तो इस लाइन को थोड़ी देर के लिए छोड़ दो क्योंकि यहाँ पर हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है, अगली लाइन पढ़ लो। एल ओ का पड़ोसी नहीं है जो एन के दाएं, एन के बाएं दूसरा है, तो एन के बाएं दूसरा कौन सा होगा, एक और दो, इस साइड कौन होगा, एल, ओ का पड़ोसी है।
ओ आ गया यहाँ पर, ठीक है, ओ आ गया। और बोला गया है एल ओ का पड़ोसी नहीं है, एल यहां पर भी नहीं आ सकता, एल यहां पर भी नहीं आ सकता, ठीक है। आगे यहां पर ये जो सेकंड थर्ड लाइन थी, ये क्या बोला गया था, एस ओ और आर का पड़ोसी है, एस है वो ओ और आर का पड़ोसी है। देखो ओ यहां पर है तो एस यहां पर आएगा और आर यहां पर आएगा, क्योंकि आर इस साइड तो आ नहीं सकता, पहले से ही मना किया गया है, तो आर एस और ओ ये यहां पर फिक्स हो गए, ठीक है। अब एल यहां पर आ नहीं सकता, एल तो यहां पर नहीं आएगा क्योंकि यहां पर पहले मना किया गया था, तो एल की पोजीशन या तो ये वाली, ये वाली होगी या फिर ये वाली होगी, ठीक है। लेकिन आगे क्या बोला गया था, एन जो पी के बाएं से तीसरा है। हमारे पास कौन कौन बचा है, एक तो बचा है एम, एक बचा है कौन सा एल, और एक बचा है कौन सा क्यू, यही तो तीन बचे हैं। एम कहां नहीं आ सकता, एम यहां पर भी नहीं आ सकता, एम यहां पर भी नहीं आ सकता, पहली लाइन में मना किया है, तो एम के लिए जगह कौन सी बच गई, एम के लिए बच गई ये वाली। अब एल यहां पर आएगा नहीं क्योंकि पहले मना किया गया है, तो एल कहां पर आ जाएगा, एल आ जाएगा यहां पर, तो क्यू कहां पर आ गया, क्यू आ गया यहां पर। ये सारे हमने यहाँ पर इसको बैठा दिया है। अब इसके ऊपर क्वेश्चंस कर लो। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा आसन व्यक्तियों का युग्म है, यानी कि कौन कौन साथ में है। एल और पी है, एल और पी नहीं है, एम और एन है, एम और एन भी साथ नहीं है, ओ और एम, ओ और एम भी साथ में नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर, इनमें से कोई भी नहीं। अगला क्वेश्चन देखो, क्यू की स्थिति क्या है। क्यू पहला ऑप्शन है एम के दाएं से तीसरा, एम कहां पर है, यहां पर, एम के दाएं से तीसरा है, नहीं है क्योंकि बाएं है, एम के बाएं है, एक दो तीन नहीं होगा। आर के तुरंत दाएं, क्यू आर के तुरंत दाएं भी नहीं है, यानी कि पहला भी गलत दूसरा भी। तीसरा देखो एस के बाएं दूसरा, क्यू है वो एस के दाएं दूसरा है ना कि बाएं दूसरा, ठीक है। अब जो ऑप्शन डी है ना ये सही है, एन के तुरंत दाएं, सॉरी एन के तुरंत बाएं, ये वाला सही है। ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर, ये वाला। एक और क्वेश्चन क्या है, यदि एन और ओ अपने स्थान आपस में बदल लेते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अब एन की जगह तो आ गया ओ और ओ की जगह आ गया एन, इन्होंने आपस में स्थान बदल लिया है, ठीक है। अब पूछा गया है ओ एल और क्यू के बीच में है, क्या सही है? ओ एल और क्यू के बीच में है, ये वाला सही है बिल्कुल, यानी कि इसका पहला ही आंसर आ जाएगा ये वाला, ठीक है। अगला देखो, एक घन को तेरह काट लगाते हुए अधिकतम कितने टुकड़ों में काटा जाता है। ये पिछले जो हमने दूसरा पेपर किया था उसमें भी इसी तरीके से आया था, उसमें हमसे सोलह काट पूछा गया था, इसमें कितने हैं तेरह काट, तो इसको तीन टुकड़ों में हम तोड़ लेते हैं, कितने में, पाँच पाँच और छः। देखो छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, ये तो ज़्यादा हो गए, कम में कर लो।
चार चार और पाँच, अब सही है, पाँच और चार नौ, नौ और चार तेरह, अब सही है। इनका फॉर्मूला मैंने बताया था N plus one, N plus one, N plus one, इनकी मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि एक एक बढ़ाकर आपस में मल्टीप्लाई कर दो। चार से अगला पाँच, चार से अगला पाँच और पाँच से अगला छः, मल्टीप्लाई करो, पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, आंसर कितना आ गया डेढ़ सौ, यानी कि ऑप्शन ए इसका क्या होगा, राइट आंसर। ठीक है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन थे, और जो भी आपको डाउट हो या कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, इसमें हमने कौन सा जो शिफ्ट लिया है, जो शिफ्ट फर्स्ट था ना उसका ये एक पेपर हमने लिया है, इसके दो तीन पेपर और बताए जा रहे हैं, उनको भी हम जल्द ही लेके आने वाले हैं। ठीक है, तो ये मॉर्निंग शिफ्ट का केवल एक ही सेट था, वो मैंने करवा दिया है। अगर दूसरा या तीसरा मेरे मुझे सेट मिलता है तो मैं तुरंत उसका वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए डाल दूंगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.